दोस्तों स्वागत है आपका खास ख़बरे आपका अपना निऊस चैनल देश और दुनिया की खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और लेट Falls खबरे सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकोन को हिट करना न भूले कितनी है मुकेश अमबानी के ड्राइवर की सेलरी? जानकर उड़ जाएंगे आपके होश. मुकेश अमबानी के पास प्राइवेट जेट के साथ ही 500 सेकंड ज्यादा लगजरी गाड़ियां हैं. लेकिन आपने शायद ही उनके घर में काम करने वालों के बारे में कभी सुना हो नई दिल्ली, देश की सबसे रईज व्यक्ति मुकेश अमबानी की संपत्ती पिछले एक साल में हर दिन 300 करोड रुपे बड़ी है. बाकले जुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2018 में इस बात का खुलासा हुआ है. रिलायन्स इंडिस्ट्रीज के चेर्मेन मुकेश अमबानी 37 171,000 करोड रुपे की संपत्ती के साथ लिस्ट में लगातार साथवे साल पहले पायदान पर हैं. एक साल में उनकी कमपनी के शेरों का भाव 45 फीसदी बढ़ चुका है. यह तो मुकेश अमबानी की कमाई की बात हुई. लेकिन, क्या आपको पता है, उनके साथ चलने वाले ड्राइवर की कमाई कितनी है. शायद ही आपको इस बात का अंदाजा हो कि उनके घर पर नौकरी करने वालों की लाइफ अस्टाइल कैसी है. कभी कैश या क्रेडिट कार्ड नहीं रखते मुकेश अमबानी. उद्योगपती मुकेश अमबानी ने एक कार्यक्रम के दौरान क कहा था कि वह अपने साथ कभी भी कैश या क्रेडिट कार्ड लेकर नहीं चलते. उन्होंने बताया था कि उनके लिए किसी भी चीज का इंतजाम दूसरे लोग ही कर देते हैं. मुकेश अमबानी का घर एंटिलिया दुनिया का सबसे आलिशान और महंगे घरों में से एक है. 500 सेकंड ज्यादा लगजरी गाडियां. मुकेश अमबानी के पास प्राइवेट जैट के साथ ही 500 सेकंड ज्यादा लगजरी गाडियां हैं. लेकिन शायद ही आपको अंदाजा होगा कि उनके ड्राईवर भी लाखों के मालिक हैं. उनके ड्राईवर की सेलरी कितनी है? मोटी तंखवाह. उनके ड्राइवर की सेलरी से जुड़े वाइरल वीडियो में बताया गया है कि अमबानी अपने ड्राइवरों को हर महीने मोटी तंखवाह देते हैं. एक ड्राइवर की महीने की सेलरी दो लाक रुपे से भी ज्यादा होती है. आमतोर पर निजी ड्राइवर की सेलरी बीस हजार रुपे महीने तक होती है. हाला कि जी न्यूज इस बात की पुष्टी नहीं करता कि सोशल मीडिया पर वाइरल हुए इस वीडियो में बताई गई जानकारी पूरी तरह सच है. निजी कमपनी करती है ड्राइवर का सिलेक्शन. मुके शंबानी का ड्राइवर बनने की चाह रखने वाले लोगों को कई परीक्षनों से भी गुज़ना पड़ता है. मुके शंबानी के ड्राइवर का चुनाव करने के लिए निजी कमपनियों को जिम्मेदारी दी जाती है ये कमपनियां काफी लंबी प्रक्रिया के बाद ड्राइवर का चैन करती है मानकों के आधार पर अंतिम रूट से चैनित ड्राइवर को कमपनी की तरफ से प्रशिक्षन दिया जाता है। उसके बाद ही ड्राइवर को मुके शंबानी या उनके परिवार के किसी सदस्य की कार चलाने के लिए भेजा जाता है। आसान से नहीं मिलती नौकरी। चालक के चैन में यह भी देखा जाता है कि संबंदित ड्राइवर रास्ते में किसी तरह की परेशानी को किस तरह हैंडल करता है। वाइरल हो रहे वीडियो में यह भी बताया गया कि मुके शंबानी के घर पर नौकरी पाना आसान नहीं है। उनके घर एंटिलिया में किसी भी प्रकार की नौकरी के लिए चुनाव एक स्पेशर प्रक्रिया से ही होता है।